इस वार सड़ी ओबाँ फड़ी है सानु एक जिन्दगी दिती है और असी पूरी आल जेन्ट के ट्रांसपोर्ट वेलफियर असूशेशन दी तू तरफूं दिल दी गह रहा हैं चू उन्हा तनवाद कर देयां नाली राना साथ दाई बार बार तनवाद कर देयां क्योंके आसी इन्हा को ले हल्फ मंगना ऐसा इसा डिनल खड़े होए इन्हा उस दिन भी अलजी सावनों बेंची किती और पूरा दो दिन साड़े पूरे टच वीच रे दिन दे पंदरा पंदरा फोन कर देरे फाइल इते पहुंची यह हो जाएगा असी सारे आल जी अन्ट के ट्रांसपोर्ट वैलफेररस टर्फोर्फूर्फ फिर ते यह का रहना सावत तनवात कर दे हैं ठीक मैं मुबारक बात देता हूँ और जम्मू एंड किश्मीर ट्रांसपोर्ट वेलफेर एसोसेशन को इनके अध्यक शजीद सिंग जी और इनके सबसातियों को ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री जम्मू किश्मीर की सबसे पुरानी इंडस्ट्री है और पिछले कुछ बर्सों से ये इंडस्ट्री जो है मरने की कगार पे पहुंच चुकी थी और जम्मू किश्मीर ट्रांसपोर्ट वेलफेर एसोसेशन ने एक बेड़ा उठाया और पांच-छे मांगें ऐसी रखी जिससे कि जम्मू किश्मीर ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री एक बार दुबारा नके बस जिन्दा हो जाएगी दौड़ेगी मैं मुबारक बाद इनको देता हूँ और इनकी तरफ से ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री की तरफ से और बाजपा की तरफ से धन्यवाद करना चाहता हूँ मानिये मनोज सिना जी का जो महा महीं लेटरिन गवरनर हैं जमूर्ण किश्मीर के जिन्होंने ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री को एक निया जोड़ डाला और वो फैसले किये जो तारीखी फैसले होंगे इस इंडस्ट्री के लिए मानिये मनोज सिना जी के पास जब भी हम कभी भी लोग हित के मामले लेके गए अब यहाली में आपने देखा कि पावर टैरिफ का मामला था मानिये मनोज सिना जी ने लोगों के हित को मद्दे नजर रखते हुए फैसला किया और या जो भी जब भी लोग हित का कोई भी मामला लेके गए तो उन्होंने हमेशा लोग हित में फौरी फैसले लिए जैसे ये भी फैसला लिया और ट्रांस्पोर्ट इंडस्ट्री को जिन्दा रखा मानिये यशस्वी परधान मंत्री नरिंदर मोदी जी का जो नारा है सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास उसके चलते बाजपा की ये कोशिश है कि जम्मु कश्मीर में हर वर्ग को हर समुदाय को उसका हक मिले और जम्मु कश्मीर जो है जहां भारत मानिये परधान मंत्री जी के नेटरत में एक विश्व गुरू बनने की कगार में है वहीं जम्मु कश्मीर जो है वो उस विश्व गुरू का चमकता सितारा बने ये कोशिश हम सब की होनी चाहिए और हम सब को अपने इस जम्मु कश्मीर को भारत को मदबूत करना है सारे मीडिया जनानता नवाद करांगा क्योंकि मैं हमेशा कहना कि सरकार दे वीचे और साड़ी अवाम दे वीजिव कम्मुनिकेशन गैप है तुसी फिल फिल करना काम कर दे हो मैं भी लेटेड फिर एक वर सारे नों विसाखी दी बदाई दियांगा पुरे विशव पर दियां समू संक्तानू क्योंकि कल सानू विसाखी दे मोके ते एक बड़ा वड़ा सरकार ने तोफा दिता है जिसना साड़े बड़े वीर देवंदर सिंग राना जी सिनियर नेता बिजे बी जिनना ने दसे है कि इस ट्रांसपोर्ट खिता जेड़ा है एक मरंदी कगार ते कांगा मैं पहुंच सुक्या सी एक ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री हलांकी देश दी रीड दी हड़ी है मगर किदे ना किदे जेके यूटी ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री के ट्रांस्पोर्ट वेलफेर एस्विशेशन दी तरफ हूं और स्मूज जुनिया नहीं तरफ हूं असी जित्थे होने बर लेफ्टेंड को अना मनोस इना सावदा तनवाद कर देयां उत्य ही दिविंदर सिंग राना जीदा तनवाद कर देयां जेड़े साधे कंदे नल क्योंकि असी पांच-छे दिन पहले इननकोल सारे कठे हो किया ऐसा कि प्राबलम आ रही है एल जी साव ने वी फाइलां मारक करके पेजियां संग किदे ना किदे रुक रही हैं संग मगरो साधा बड़ा वड़ा साध राना साव ने वी दिता और असी एक वार फिर तू आल रही सी ओसी फिटनेस दी 15 साल तु लाइफ तु उपर दी जड़ी गड़ी है उस गड़ी दी साल दे विच दो वार फिटनेस हो रही सी साधी डिमांड सी कि अगर साल दे वी दो वार फिटनेस हो रही है फी एक वार लही जाए जा साल दी फिटनेस एक वार किती जाए ओ सा सानू माफ किती है उस जो फी कि ऊह सेंस्ट्व प्र्सेंजर जा रहा सी। करती है आडर कर दीता है कश्मीर दा एक मेन मुद्धा सी इलीगल ओप्रेशन आफ ऐसा आटीजिस बसिस टीम बना लिए है वानेवर लेटिनन गुवर्णनल साव ने ए रिक्षा दा मुद्धा सी ओविस वी चार-पैंच दिन पहले देखे होना सी डीसी मैंम को बैठे सां मत में एक आंगा की अलजी मनुद्धा